भाई और बैनों मात्री सक्तिको नमन चैनल 24 प्लस न्यूज के खाश चित समाधी देने वाला चित को परशन करने वाला रोम रोम को आनंदित करने वाला रोम रोम को पुलकित करने वाला और एक आनंद का जरिया खोरने वाला हमारे चित के अंदर चित की समाधी देने वाला और हमारा कल्यान करने वाला, हमें मानसिक देने वाला, पुनुरुत्थान कारिक्रम में आपका हार्दिक स्वागत्य अभीनंदर ने सदकार है, पुनुरुत्थान कारिक्रम प्रती दिन नहीं नहीं विश्यों के साथ प्रवेश होते हैं, पुनुरुत्थान कारिक्रम का पुदिश्य है कि लोगों में विदायक भाव पैदा करना, लोगों में परिवर्तन लाना, ताकि लोग स्वैम भी सुखी रहे, उनका परिवार सुखी रहे, और पूरा समाज सुखी रहे, तो इसी क्रम में एक हम दार्शनिक विश्य को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हो तो आज का विशह है अनाशक्त भावों से ही मुक्ति संबाव। भाई और बैनों दर्शक गर्ण सोता हैं इन दो शबतों को अगर हम अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो हमारा काम हो गया एक तो अनाशक्त भाव और एक मुक्ति अनाशक्त भाव। अनाशक भाव का अर्थ होता है कि किसी भी वस्तू के प्रति अटेच्मेंट नहीं रखना और हमारी भारतिय संस्कृति के जितने धार में गरंत हैं जितने धर्म हैं उन्होंने भी बामाना है कि वस्तू परिग्रह नहीं हैं वस्तू के प्रति जो आशक्ति की बामना है वह प कान ये जो मेरा शब्दाया है ये आ सकती है ये अटेच्मेंट है और आप कहते हो हमारी पुरानी माता हैं हमारी पुरानी दादियें पुरानी नानिया कहा करते थे उनको पूछा जाता था क्या आपके कितने बेटे हैं आपके क्या काम करते हो कि माया महादेवरी है मारे तो पांच बेटा है, मारे इतों केत है, सब भगवान रो, ईश्वर रो, देखिए, ये बात है, ये अनाशक्ति की भावना है, आपको जो मिलना है, आप जो पुन्य संच्या करके आए, वो पूरुजनम के अंदर, वो अपने आप मिलेगा, आप पुर्शाट करोगे, तो भी मिल पुर्शाट करते रहना है, लेकिन पुन्योदे होगा, वो मिलेगा, लेकिन उसके प्रती जो भावना, मेरे पन की भावना नहीं होनी चाहिए, उसको हमारा समझना चाहिए, मैं आपको उधारण के तोरह बताना चाहता हूँ, कि एक बहुत अच्छा बंगला है, और एक ब आउना में क्या आएगा, ये गंदा नहीं होना चाहिए, ये साफ सुतरा नहीं होना चाहिए, ये टूटना चाहिए, इसमें भुकम पावे तो कोई दरार नहीं पड़नी चाहिए, और किसी भी तरीके से डेमेज नहीं होना चाहिए, ये साफ सुतरा होना चाहिए, क्योंकि मेरा पंच उड़ गया और एक आप अपने आप को कहते हो कि मैं तो इसका चोकीदार हूँ मैं तो इसका ट्रस्टी हूँ मैं तो इसका देखबाल करने वाला हूँ ये मेरी कस्टेडी के अंदर है देखिए चीज आपकी मकान आपका प्रॉपर्टी आपकी लेकिन भावना भावना में फर्क हो गया जो ही आपने किसी भी वस्तु को अपना ट्रस्टी समझा आपकी भावना बदल गई इसका मतलब आप ये सोच रहे हो कि मैं तो एक दिन जाने वाला हूँ मेरा तो ये शरीर नाशवान है कभी भी जा सकता है ये प्रॉपर्टी साथ नहीं लेकि जा सकता अरे ये शरीर रूपी प्रॉपर्टी ये भी साथ नहीं जाती है तो दूसरी प्रॉपर्टी धन, बंगले ये सब चीजे कैसे जाएगी परिवारिक जन कहा जाएंगे साथ में कभी भी नहीं जाएंगे तो ये चिंतन करने काली एक चिंतन कैसे आएगा अनाशक्त भावों से आएगा और अनाशक्त भावों से ही मुक्ति है मुक्ति की बात कहते हैं, मुक्ति क्या है, मुक्ति का अर्थ होता है, किसी भी चीज के साथ अपने आपको जोड़ना नहीं, नौन अटेस्ट रहना, जग माही ऐसो रहो, जों अम्बुज सर माही रहे, नीर के आसरे पर जल चूवत नहीं, विवे का नंजी ने कहा है, कि रिमेन इन दा वर्ड एज लोटस रिमेंस इन दा मड, जिस तरीके से कमल का पोदा होता है, वो कीचड के अंदर खिलता है, तो कम इश्वर से आत्मा से जुड़ा हुआ रहना चाहिए, तो कीचड क्या समझता है, वो तो मेरे साथ है, गमल सोचता है, मैं तो इससे उपर उटा हूँ, दोनों का काम हो गया, तो इसी तरीके से रहने की ये पदत्ती है, व्यति अनाशक्त भावों से रहना चाहिए, उसको जो है, वेदान्त की भाषा में बात कहूं, उनको विदेक आ जाता है, और विदेक लिए में उधान देना चाहता हूं, कि राजा जनक्त, जो सीता के जो पिता थे, वो बहुत बड़ा जो है, उनका संचालन, मिथिला, कि ये बड़े राजा थे, और बहुत बड़ा संचाल करते थे, राजपाट चलाते थे, लेकिन विदे है थे, विदेक आर्थ होता है, कि शरीर में रहते हुए शरीर का बानना होना, शरीर को अलग समझना, आत्मा को अलग समझना, वो तो समझते थे कि मैं तो आत्मा हूं, और आत्मा कभी भी जाने वाली, वो अजर है, अमर है वो जो है वो अनंत ग्यानवाला है, अनंत दर्शनवाला है, अनंत शक्तिवाला है और अनंत सुक का धाम है, मुझे तो उसके अंदर विलीनोनार वही मुक्ति है, तो इसलिए जो विदे होता है वो जीवन मुक्ति हो जाती है, क्योंकि वो जीवन से मुक्त हो जाता है, उसको किसी भी चीज के अंदर आसकती नहीं रहती है वो सब काम करता है एक common man करता है भगवान राम थे वो विदे थे वो सब काम किया उन्होंने शादी की बेटे हुए बाई थे राजपाट किया जंगल में जाए लड़ाई करी कितने का नरसंगार किया उन्होंने राउन को मारा और उसके अतिरित कितने कितने दुष्टों को मारा कितने कितने रक्षशों को मारा सब कुछ कारी किया लेकिन विदे थे उनको कोई पाप नहीं लगा क्यों पाप नहीं लगा कि वो नाशक्त बाउं में जीते थे उनके मन के अंदर किसी के प्रती आश्रक्ती और रागद्वेश नहीं था वो किसी को मारते थे तो ये नहीं कि इसको जो द्वेश के रूप में मारा जाए वो तो अपना कर्तब भे समझते थे कि ये जो राम के भक्त हैं यानि जो प्रभू बक्ती करने वाले हैं उनको ये सताते हैं मतलि ये सज्जन लोगों को सताते हैं दूस्ट लोग है तो ये दूस्ट लोग किस काम के इसलिए उनको जो है वो मारा करते थे वो ये जेस्टिस था उनका और वह जो है वो बिलकुल जो कारी करते थे करतब्य भा मेरा ये दो शब्द है ये व्यक्ति को डुबा देते हैं ये व्यक्ति को जो है चौरासी लाग जीवाईयों नहीं में गुमाते हैं और सभी समश्याओं की जड़ मैं और मेरा में हैं ये आशक्ति के भाव हैं और हम और हमेरा बोलो आप ये घर हमारा है और हम मिलकर के ये कार फरक है घर में दस लोग रहते हैं तो हमारा कहने में क्या प्रॉब्लम है और हमने दस लोगोंने मिल करके आज 15-20 लोग मिल करके चेनल 24 चला रहे हैं कोई अकेले व्यक्ति करें गश्या विटेक मैं चला रहा हूँ ये चेनल मेरा है अरे भाई सभी मिलकर के चला रहे हैं तो ये मेरा और मैं है ये सब दुख का कारण है और यही आशक्ती है ये मैं सेपीशोड के माद्यम से आज कहना चाहता हूँ हर वक्त अनाशक्त भाव रही है रखिए आप भाई और बैनों दर्शक गंड सोता गंड आज हम थोड़ा इसको सेनियरियों से जोड रहे है देखिए आज वक्ती जो है स्वारती हो गया है सेल्फ सेंटर्ड हो गया है और वक्ती हर चीज अपने स्वारत की नजर से देखता है उसमें स्वारत की भावना इतनी घर कर गई है उसके मन में दिमाग में हर वक्त रहता है मैंने पिया, मेरे बेल ने पिया, हुआ डहे तो डहे यानि मेरे को क्या है, मेरा काम हो जाना चाहिए अगला मरे, अगला जीए, मुझे कुछ लेना नहीं है ऐसी भावना घर करती जा रही है ये मैं और मेरा पन की उत्करष्ट भावना है इससे क्या होता, इससे समाज बिगड़ता है ऐसे ऐसे स्वारती लोग बढ़ते जाते हैं तो घर के अंदर विशमता पैदा हो जाती है और मान लीजिए, घर के अंदर तीन या पांच बेटे होते हैं और हर्ब और उसमें से कुछ अदर्शी इस तरीके से स्वारत की भावना करते रहते हैं वो तो अपने अच्छी चीज होती है, लोइंस शेर खाजेते हैं अच्छा कपड़ा में पहन लेते हैं और कोई सेक्रिफाइस नहीं करते हैं कोई काम केंदर हाथ नहीं बढ़ते तो वो बताईएए वो स्वारत की भावनाएं विश्वता पैदा करती है और ये आसकती के कारण होता है, मैं और मेरे पन के कारण होता है इस आशक्ति की भावना को छोड़ना है आज हो क्या रहा है कि हमारी mathematics के अंदर जो एक थियोर्म आती है कि एक केंदर के द्वारा एक वरत खीचा जाता है तो केंदर होता है, center होता है, वो powerful होता है, वो आकरशन का केंदर होता है, आज से हम 20-30 साल पहले जाए, उस केंदर केंदर मनुश्यता, मनुश्यता थी, इंसा हमेशा पूजा की जाती थी और उनसे गुण-गरण किये जाते थे, और परिधी के उपर हमारे सादन, धन, दौलत, पैसा, आर्थ जो है, परिधी पे था, लेकिन समय बदला, लोगों के अंदर लाल सा पैदा होई, लोगों के अंदर आशक्ती पैदा होई, तो उससे क्या I am to earn the money because money is the symbol of the status of the society हमें society के स्टेटस जो है अर्थ के स्टेटस को बदलना होगा और मुल्यों की साफना करनी होगी चरितरवान लोगों को साफना सब सोसाइटी में उन लोगों को तवज्जा दी जानी चाहिए जो जिनके पास में गुण हैं जो चरितरवान हैं लोगों की भलाई करने वाले हैं परोबकारी लोग हैं और अच्छा कारी करने वाले हैं उनको तवज्जा दी दानी चाहिए मात्र जिसके पास अर्थ है और उसी को ही हम बड़ा मानें उसी को आगे बिठाया हैं साध्य हमारे मुल्य हैं, साध्य हमारे अनाशक्त भावना हमारा साध्य है, आप अनाशक्त भावना रखेंगे, तो सबसे बड़ा क्या लाब होगा, मैं आप उसको लाब बताना चाहता हूँ, अनाशक्त व्यक्ति जो है, उसका कोई दुश्मन नहीं होगा, क्योंकि वो तो स जिहर की धेली को जो है उसने काट दिया, उसको अलग कर दिया, तो इसलिए जब मैं और मेरा नहीं है, तो हमेशा खुश रहेगा, और दूसरी बात क्या है? व्यक्ति प्रसन्न रहेगा, अनुकूल परस्तिती में, प्रतिकूल परस्तिती में कितने भी आदमी को जंजवत कबी दुक्षी नहीं होगा तो देखिए हरव्यक्ति सुक्ष चाहता है तो लेकिन सुक्त कैसे मिलता है यह उसको पता नहीं है सुक्त मिलता है अनाशक्ति की भावना से क्यों Law अनाशक्ती बावना से तो मुक्ती मिल जाती है, मुक्ती उनको ही मिलती है, जो अनाशक्त लोग होते हैं, अनाशक्त एक साधना है, अनाशक्त जो है, एक मुक्ती तक पहुंचने का द्वार है, जैसा कि मैंने अभी विदे की बात करी है, वो अनाशक्त बावना से जुड़ा नहीं हो हन पर हर परस्तिति के अंदर हम खुश रहें दुख में भी खुश रहें और सुख में तो व्यक्ति खुशी रहता ही है कहा भी कहा है को जो सुख में सुमीरन करें दुख काये का हो इसलिए हमें हमेशा जो है इश्वर भक्ति में अनाशक्ति भावना ये इश्वर य वो एक इशुर का रूप है वो एक अच्छा मानव है इसलिए हमें उस भावना करना और आज यह जो हमारा सिनेरियो जो बदल रहा है लोगों के माइंड सेट को बदलना है और यही हमारे पुनरुत्थान कारिकरम का उद्धिश्य है यह लोगों में बदलावावे लोगों के हमारे जो मुल्यों की प्रतिष्टा गिरी है उन मुल्यों की पुनरुत्थान कारिकरम का उद्धिश्य है तो मैं और मेरा चौडेंगे हम और हमारा करेंगे और ट्रस्टरीशिप को करेंगे तो निस्चित रूप से आपके अंदर कोई बुरा ही नहीं आशक्ती आप में को कोई अनाशक्ती और कोई तरह कि आपकी बिमारी आप आएगी नहीं, हर वक्त आप रसनर होगे, और देखिए बाही और बैनों दर्शक गंसोता गंस, निश्कर्ष की बाशा मैं बात करूं, कि जो अनाशक्त व्यक्ति होता है, उस व्यक्ति के साथ सबी रहना पसंद करते हैं समाज में ऐसे लोगों की बहुत इज़त होती है, समाज में ऐसे लोगों को इस्तान दिया जाता है, क्योंकि वो सब का भला करेगा, वो किसी के साथ शोशन नहीं करेगा, किसी के साथ पक्षपात नहीं करेगा, उसको पक्षपात करना ही नहीं है, पक्षपात उसको उसने पहले ही छोड़ दिया है और ये रास्ता परुबकार की और ले जाता है और ये जीवन का सही गंतव्य है क्योंकि हम खुद जो है गेराई से चिंतन करो जब आव अकेले बैटे हो तो अपने अंदर तीन प्रशन करो मैं कौन हूं मैं कहां से आया हूं मुझे कहां जाना है इस तरीके चिंतन से हमारे अनाशक्ति आती है हम सोचने लग जाते हैं गहराई में जब मेडिटेशन में गहरे डीपली चले जाते हैं तो हमको निशकर्स मिलता है कि भई तेरा ये शरीर नाश्वान है लेकिन इस शरीर के भीतर बिराजमान शुद आत्मा भगवान है वो भवत तत्व है शाहश्वत है हमेशा रहने वाला है और ये शरीर तो आपने कितनी बार धारन किया भगवान कृष्ण ने ये आगीता के अंदर कि जिस तरीके से व्यक्ति का जो है वो कपड़े पुराने जीनशिन हो जाते हैं तो व्यक्ति कपड़ा पुराने जीनशिन को जो इस शरीर को छोड़ करके शुद्ध आत्मा भगवान हैं वो दूसरे शरीर करके बिराजमान हो जाते हैं और अपने कर्मों के अनुकूल जो है वो वापस जो है अपना कारी कलाब करते रहते हैं तो भाई और बैनों दर्शक और शोता गण जो है अनाशक्ती बहुत सु पुष्पों को चुनना है मुझे एक हार बनाना है जिसमें सुन्दर सुन्दर पुष्प हो मुझे एक माला बनानी है जिसके अंदर सुन्दर सुन्दर मनके हो तो उसमें से अती सुन्दर मनका जो है वो अनाशक्त बावना है इस गुण को जीवन में उतारिये देखिए क जब तक हमारे कोई भी चीज आत्म साथ नहीं होती है, जीवन के अंदर धारण नहीं की जाती है, तो वो हमारे जीवन का अभिन अंग नहीं बनता है, अभिन अंग नहीं बनने के कारण हम बठक जाते हैं, हमको अगर स्थिर रहना है और अच्छा जीवन जीना है, में 11-12 मेंबर होते हैं और यह एक विवस्ता है एक कप्तान बनाया जाता है एक एसिस्टेंट कप्तान बनाया जाता है हर जगे विवस्ता है घर में एक वरिष्ट नागरिक माता पिता होते हैं और फिर उसकी देखरेक में काम करने वारा तो है फैक्टरी का एक मालिक होता है म हर मज़दूर के अनाशक्ति की बावना होनी चाहिए कि मेरी फैक्टरी जो है वो बहुत अच्छा अर्न करनी चाहिए और फैक्टरी के मालिक के अंदर ये अनाशक्ति की बावना होनी चाहिए कि मुझे जितना इसका शेयर चाहिए दस परसेंट बीस परसेंट बाकी गज़ जो 80% बचा हुआ है मजदूरों ने कमाया है वो मजदूरों के अंदर वो माट देता है बोनश के माद्यम से, सेलरी की माद्यम से प्रमोशन के माद्यम के अंदर तो फैक्टरी जो है वो चलती रहती, दोडती रहती है तो मालिक चाहे उस factory में, बैठे या ना मैठे, control करे या ना करे factory अपने आप चलेगी, क्योंकि लोग ये समझेगे कि ये मेरी factory है, ये हम सब की factory है और इसी का नाम सरवोद है, जब हम ऐसी सुन्दर भावना करेंगे तो उसका result का आएगा, कि हमारी प्रकरती के अंदर जो negativity ब और इस प्रकरती के अंदर, इस nature मा के अंदर चोड़ेंगे, तो हमारा वायू मंडल, हमारा जो विचारों का production है, वो production हटेगा और हमारे सुन्दर विचार मिलेंगे, देखिए, पुद्गलों का अपना प्रभाव होता है, विचार एक पुद्गल है, कि आप कोई ऐसी शकून मिलेगा, आनंद मिलेगा, और दूसरी जगह जहां पर बुरही की भावना अपराद किये जाते हैं, जहां मिलावट की जाती है, चोरी की जाती है, डखेती की जाती है, हिंसा की जाती है, लोटे रहे रहते हैं, तो वहां के परमानों शुद्ध होते हैं, वहां जाक अब जरों का बड़ा प्रभाव होता है, अनाशक्ती भावना आप जीवन के अंदर आज ही जो है आप पाल करके देखिए, कल से लागु कीजिए आपके अंदर आपका जो भी प्रपर्टी है उसमें ट्रस्टीक करिए और मैं और मेरा बोलना बंद कर दीजिए, हम और मैं शब्द आए वहाँ, हम बोलो, और जो है मेरा आवे, जह हमारा बोलो, तो आपको स्वेम देखोगे, कि आपके अंदर परिवर्तन आया है, और आपके लोग भी जो है, आपको प्रेहिम करने लग जाएंगे, कि ये व्यक् अच्छाईयों को लेना है, क्योंकि मनुश्य जनम जो है, अच्छाईयों के लिए मिला है, मनुश्य जी उन अच्छाईयों को पैदा करना, अच्छाईयों को जीना और अच्छाईयों को माटना उसके लिए मिला है, लेकिन जब आज समय बदल गया, बुराई बुराई च खतम करने के लिए उसके सामने positivity उखड़ा करो हमारे घर के अंदर कोई भी ये गुंड़ा आ गया और घर को दबा के बैटा है तो आप बड़े गुंड़े को ला करके खड़ा कर दोगे तो गुंड़ा भाग जाएगा इसलिए आपके अंदर बुरा भाव आए उसके जए शुब भाव को खड़ा कर दीजो positive विदाएक भाव को खड़ा कर दीजिए अनाशक्ति की भावना एक positive भावना है बहुत बड़ी उची भावना इससे मुक्ति मिलती है इससे व्यक्ति जो है सब जो सीमाओं से मुक्त होकर के आनंद का जीवन सोतंत्र जीवन जीने लग जाता है तो उसको आप अपनाईए तो आपको सहजी फरगाए भाव भावना दर्शक अन्सोतागान हमारा पुनुर्थान कारिकरम कोई तरह का तंत्र, मंत्र कोई किसी हम तो एक ही चीज में विश्याश करते हैं कि हमारा विधायक भावों को पैदा कीजिए दर्शक अन्सोतागान भाई और बहुत बहुत धन्यवाद पुनुर्थान कारिकरम हमेशा पॉजेटिव सोच की तरफ बात करता है पॉजेटिव थिंकिंग ही हमारा उदेश्य है कि लोगों के अंदर जागरती आए और लोगों के अंदर पॉजेटिव थिंकिंग बढ़े पॉजेटिविटी बढ़े उससे हमारे वातावन के अंदर हमारे कॉसमोस में पॉजेटिविटी बढ़ेगी झाल झाल